हेलो एवरीवन, आज हम कक्षा बारह का मैथ शुरू करने जा रहे हैं। इसमें हम पहले चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और इसके लिए कुछ टॉपिक्स RELATION और FUNCTION ये आपने कक्षा ग्यारह में भी पढ़े हुए हैं। तो पहले हम थोड़ा रिकॉल कर लेते हैं कक्षा ग्यारह में जो हमने पढ़ा था। क्योंकि RELATION हमें पढ़ना है संबंध एवं फलन, यानी कि RELATION संबंध और FUNCTION फलन। तो संबंध, आज संबंध और फलन को पढ़ने से पहले हम कक्षा ग्यारह का रिकॉल करते हैं। कक्षा ग्यारह में हमने एक पहले पढ़ा था कार्तीय गुणन, कार्टेशियन प्रोडक्ट, कार्तीय गुणन, कार्टेशियन प्रोडक्ट, कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो कार्ट, कार, कार्टेशियन प्रोडक्ट जो होता है वो दो सेट के साथ में होता है। अगर हमारे पास दो सेट हैं, ए फॉर एग्जांपल वन और टू मान लेते हैं, और बी एक सेट है मेरे पास ए एंड बी। अगर हम इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट कहते हैं तो ऑर्डर्ड पेयर का सेट होता है, it means A cross B, A cross B इसे बोलते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट या कार्तीय गुणन। इसे कैसे लिखेंगे, इनके जो ऑर्डर्ड पेयर बना सकते हैं, जितने भी पॉसिबल ऑर्डर्ड पेयर होंगे वो सब इस सेट में लिखे जाएंगे, तो इसे हम बोलते हैं Cartesian product. X comma Y such that X belong to A and Y belong to B. अगर हम लिखना चाहें तो ए क्रॉस बी जो लिखा जाएगा ये क्या होगा हमारा, one comma A two one comma A one comma B one B two comma A two comma A and two comma B. ये कक्षा ग्यारह में हमने पढ़ा है कि ये कार्टेशियन प्रोडक्ट होता था, <clears throat> जिसका <clears throat> रोस्टर और सेट बिल्डर फॉर्म है। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट के बाद हम बात करेंगे RELATION पर, लेकिन उससे पहले जैसे हमने ए का बी के साथ कार्टेशियन प्रोडक्ट लिखा है, अगर मैं ये कहूँ कि ए का ए के साथ कार्टेशियन प्रोडक्ट लिखें तो कुछ इस प्रकार लिखा जाएगा। अगर ए का ए से लिखें, फॉर एग्जांपल अगर हम ये देखें कि ए का ए से ये ए है और ये भी ए ले लेते हैं, वन टू और वन टू, तो ये कार्टेशियन प्रोडक्ट जो होगा इसका क्या होगा, ए क्रॉस ए one comma one One comma two, two comma one और टू कोमा टू। जो अलेवेंथ में हमने RELATION पढ़ा था वो दो सेट के नॉन एम्प्टी सेट का जो ऑर्डर्ड पेयर होता था उसके उप-, उसके, उसके साथ पढ़ा था RELATION। लेकिन जो ट्वेल्थ में हम पढ़ेंगे वो किसी एक सेट का उसी सेट के साथ जो ऑर्डर्ड पेयर होगा, यानी कि कहने का मतलब यह है कि RELATION को हम केवल एक सेट पर ही पढ़ेंगे, एक सेट पर ही डिफाइन होगा वो RELATION। तो अब RELATION की अगर बात करें तो जो RELATION होता था वो जो ये हमारा ऑर्डर्ड कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट में से या तो कार्टेशियन प्रोडक्ट के कुछ एलिमेंट्स लेकर होगा या कुछ, अ, अवयव लेकर होगा, या फिर वो खुद पूरा का पूरा हो सकता है। तो कहने का मतलब यह है कि मान लेते हैं कि अगर हम, अ, for any set, set A, अगर ए कोई सेट है, फॉर एग्जांपल ए यही ले लेते हैं हम वन कोमा टू, तो ए कोमा ए पर ही, ए क्रॉस ए पर ही हमारा जो RELATION होगा वो सबसेट होगा या ए क्रॉस ए का। तो इसे हम आ, इस, इसे हम बोलेंगे RELATION। अब ये RELATION या तो पूरा ए क्रॉस ए हो सकता है, यानी कि कार्टेशियन प्रोडक्ट हो सकता है, या इसका सबसेट हो सकता है। तो RELATION, RELATION अभी यहाँ पर हमने ए क्रॉस बी का लिखा था, तो x comma y such that x belong to A and y belong to B, ये केवल ऑर्डर्ड पेयर लिए गए थे। यहाँ पर जब RELATION लिखेंगे, फॉर एग्जांपल मैं अगर इसके लिए कोई RELATION लिखना चाहूँ तो जैसे R x comma y such that x plus y less than and equal 4 और x belong to A and y belong to B। तो इस तरीके से RELATION लिखा जाता है। अगर ये लिखें इसका, अगर हम सेट बिल्डर लिखें तो इसी के साथ, तो एक रो से one comma one, one comma two and two comma one and two comma two. यहाँ देखो कि इनका ऑर्डर्ड पेयर्ड है प्लस एक्स प्लस वाई का जो सम है वो 4 से कम है, यहाँ 4 है, यहाँ 3, यहाँ 3, यहाँ 2। तो ये इस तरह से सेट डिफाइन होता था, क्योंकि नहीं सॉरी RELATION डिफाइन होता था। RELATION को हमने इलेवेंथ में पढ़ा है। तो आज हम किसी एक ही सेट पर RELATION पढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं, अगर मैं इस RELATION की बात करूं, अगर ये RELATION है, अ, कोई एक रोज ए, किसी एक सेट ए पर, इसके लिए हम अभी हमने वन कोमा टू ही माना हुआ है, इसमें दो ही एलिमेंट हैं। इस पर RELATION की डेफिनेशन ये थी कि RELATION जो होगा, अ, कार्टेशियन प्रोडक्ट का किसी सेट के साथ सबसेट होगा या, अ, सबसेट या इक्वल होगा। उसके बाद हमने एक RELATION लिखा। अगर इस RELATION को आप देखें, इस RELATION को आप देखें तो ये पूरा एक रो से एक इक्वल है। तो यहाँ हम types of relation अगर पढ़ें तो जो types of relation है, यानी कि फलन, अ, सम-, संबंध के प्रकार के प्रकार, types of relation, जो फर्स्ट आता है वो आता है एम्प्टी, यानी कि रिक्त संबंध, रिक्तसंबंध यानी कि एम्प्टी, emptyrelation। अगर emptyrelation की बात करें हम, अगर मैं एक सेट लिखता हूँ एट ए फॉर ए, ए अभी आप यहाँ पे मान लें कि यही है, अगर इसके लिए मैं एक RELATION लिख देता हूँ R such that x plus sorry x comma y और x plus y greater than four, x belong to A and y belongs to B, ये अगर लिखें तो आप देख सकते हैं, अगर ए के लिए, इस ए के लिए डिफाइन करें, वन कोमा टू के लिए डिफाइन करें तो आर कुछ ऐसा आएगा फाइव, चूँकि, क्योंकि इसके ऑर्डर्ड पेयर पहले से हमने लिखे हुए हैं, और अगर इसके ऑर्डर्ड पेयर ये हैं और अगर मैं ये RELATION लिखूं x plus y greater than four, मतलब आर में वो एलिमेंट जिनका सम, वो ऑर्डर पेयर जिनका दोनों का सम कितना हो, फोर से ज़्यादा हो, यहाँ से एक भी नहीं आएगा, तो इसलिए फाइव। तो एक ऐसा सेट जिस, जिसमें ऐसा एक RELATION जिसमें कोई एलिमेंट ना हो, यानी कि फाइव, तो उसे हम emptyrelation कहते हैं। It means, uh, emptyrelation के लिए R is equal to five, यही इसकी कंडीशन है। अब अगर हम अभी जैसे हमने यहाँ पर एक सेट लिखा था, अगर इस सेट को आप देख रहे हो one comma one, one comma two, two comma one, two comma two, ये ए इसी ए पर डिफाइन था, ए में हमने वही माना हुआ है, सॉरी ये ए है, यहाँ ए में ही आएंगे दोनों, अगर हम ए पर डिफाइन करें तो ये जो आर है ये equal to A cross A है, यानी कि एक ऐसा रिलेशन जो अपने ऑर्डर्ड पेयर के इक्वल हो, एक ऐसा रिलेशन जिसके एलिमेंट पूरे ऑर्डर्ड पेयर के एलिमेंट के इक्वल हो। ए क्रॉस ए में भी यही एलिमेंट थे और इस रिलेशन में भी यही है, तो ऐसा रिलेशन जो कहलाता है यूनिवर्सल रिलेशन। सेकंड है यूनिवर्सल, यूनिवर्सल रिलेशन, सार्वत्रिक, सार्वत्रिक पढ़ सकते हैं हिंदी में, यूनिवर्सल रिलेशन है इस मतलब for an any set, set A, for any set A if R जो इक्वल हो जाए ए क्रॉस ए के पूरी तरीके से, तो हम ऐसे रिलेशन को यूनिवर्सल रिलेशन कहते हैं। ये इस तरीके से। तो ये थी हमारी यूनिवर्सल रिलेशन की डेफिनेशन। तो ये यूनिवर्सल हुआ और ये हमारा emptyrelation हुआ। अब इसी प्रकार अगर हम और रिलेशन देखें, जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं थर्ड में आइडेंटिटी, identity relation, तत्समक। identity relation, relation को तो समझ में आता ही है, आइडेंटिटी को तत्समक कहते हैं, तत्समक रिलेशन। अगर मैं केवल एक इसी, अभी मैं ए को ही लेके चल रहा हूँ, इसी एक सेट ए पर फॉर ए अगर मैं आर इस प्रकार लिख दूँ, one comma one, one comma sorry two comma two, ये एलिमेंट लिखते हैं, तो one comma one, two comma two, यानी कि एक ऐसा रिलेशन जो किसी एलिमेंट, किसी सेट के खुद, खुद के एलिमेंट से ही RELATION रखे, यानी कि खुद के एलिमेंट को ही मैप करे या इटसेल्फ मैप करे या अपने जैसे, यानी कि अपने जैसे अपने आइडेंटिकल किसी एलिमेंट को मैप करे, तो ऐसे रिलेशन को इसमें केवल अगर ये वन है, वन वन को ही मैप करेगा और टू टू को ही मैप करेगा। मतलब अगर ये ए है वन टू वन टू, तो वन वन को मैप करेगा और टू टू को मैप करेगा। तो ऐसा रिलेशन क्या कहलाता है? identity relation कहलाता है।
अगर हम नेक्स्ट की बात करें, ए, किसी एक सेट ए पर डिफाइन आर एक RELATION है, RELATION आर स्वतुल्य होगा यदि, यदि A comma A belongs to R और for all A belongs to A. मतलब अगर किसी RELATION में कोई एलिमेंट ए कोमा ए, मतलब किसी भी एक एलिमेंट ए के लिए जो एक सेट से है उससे मान सकते हैं, फिलहाल कोई सेट ए है उस पर अगर ए कोमा ए बिलोंग करता है आर में, हालाँकि आइडेंटिटी में भी ऐसा था, लेकिन आइडेंटिटी में केवल ये ए कोमा ए ही है, केवल, केवल और केवल यही। इसमें क्या है, ये तो होंगे, इसके अलावा भी हो सकते हैं। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि, अ, RELATION आर में, आर में ए के अवयव, ए के अवयव स्वयं को या अन्य को भी, को भी मैप करें, यानी कि, अ, अन्य को भी मैप करें, तो हम इसे हम वैसे RELATION को हम स्वतुल्य बोलेंगे। तो फिलहाल ये डेफिनेशन है ए बिलोंग्स टू ए और अगर ए कोमा ए बिलोंग करता है आर में, जैसे, अ, फिलहाल अगर ए पर ही बात करें, एग्जाम्पल फॉर ए मतलब वन कोमा टू ही है, और अगर आर में ये लिख दूँ one comma one, one comma two, two comma two और टू कोमा वन, तो आप देख रहे हैं यहाँ ये भी है और ये भी है। इसमें केवल one comma one, two comma two थे, तो वन कोमा वन और टू कोमा टू और इसके अलावा भी हैं, तो इस आर को हम क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्सिव, यानी कि स्वतुल्य बोलेंगे, स्वतुल्य संबंध, स्वतुल्य संबंध। तो फिलहाल, अ, रिक्त संबंध, यूनिवर्सल, आइडेंटिटी, स्वतुल्य, और इसके बाद जो फिफ्थ आता है वो आता है हमारा सममित संबंध, यानी कि सिमेट्रिक, symmetric. Symmetric relation क्या होगा कि ए पर, ए कोई सेट है, अभी हम ए मान रहे हैं, ए पर को, ए पर आर सममित होगा यदि A comma B belongs to R, तो यदि ए कोमा बी आर में है तो B comma A belongs to R, B comma A भी बिलोंग्स करना चाहिए आर में। मतलब इसके लिए ए कोमा बी अगर आर में है, मतलब कोई ऑर्डर्ड पेयर कोई आर रिलेशन में है, तो उसका चेंज करके यानी कि सिमेट्रिक उसके उल्टा जो है वो भी आर में होना चाहिए। फॉर ऑल जो ए हैं और बी हैं वो बिलोंग करते हैं, फॉर ऑल ए और बी जो बिलोंग करते हैं वो हमारे ए से हैं। इसका भी एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे यही रिलेशन हम लिखते हैं, अ, इस रिलेशन में वन कोमा टू है एक रिलेशन और two comma one, one comma one और two comma sorry two comma two. तो अगर इसमें वन कोमा वन है तो टू कोमा टू भी, टू कोमा वन भी है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये रिलेशन हमारा सममित रिलेशन कहलाएगा। हालांकि इस रिलेशन को हम स्वतुल्य भी कह सकते हैं क्योंकि one comma one two comma two भी है, और चूँकि वन कोमा टू है टू कोमा वन है तो इसे हम सममित संबंध भी कह सकते हैं। तो फिलहाल रिलेशन में हमने जो किया, पहले हमने कार्टेशियन प्रोडक्ट को समझा, रिलेशन की डेफिनेशन है, उसके बाद types of relation है, रिक्त संबंध, empty, emptyrelation, universal relation, identity यानी कि तत्समक, स्वतुल्य रिफ्लेक्सिव और आपका सममित संबंध सिमेट्रिक। इसके बाद जो आता है वो आता है हमारा ट्रांजिटिव यानी कि संक्रामक, वो हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल आप इतना समझें। धन्यवाद।